नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में आज मैं आपको जिंको डर्म GM का एक डिटेल रिव्यू देने वाला हूँ अगर आपको भी इसकीन से रिलेटेड कोई भी समस्या होती है या पर जिंको डर्म GM के बारे में एक जानकारी रख इसके अंदर अगर आप देखे तो 3 प्रकार के ओलिकूल जो है वो आपको देखने को मिलेंगे सबसे प्रकते कि तो कलो वेटा नियो अवाइसिन और मिकॉनाली प्रकार के ओलेगे में यह क्रिम जो है यह बहुत बढ़का क्रीम है इसके अंदर मैं आपको दिखाना चाहता प्राइस क्या है यहां पर आपको तीन की टीउब जो है वह आपको देखने को मिलेगी 30 तरह से कुछ और कैप यहां पर आप देख सकती हो इसकी प्राइस के अगर हम बात करें तो 57 रुपीज इसकी प्राइस से यहां पर देख सकती हो किलान की प्राइस है चल्की जानती किस्का यहुचं कहां कहां पर कर सकते हैं हुट सारी तो इसकी इसकी में ऐलर्जी की समस्य होतीäg प्रणील इंफेक्षन होती और प्लू वटा सो का भी इस्तिमाल क्या गया है, यानि कि यह एक Ishteroid क्रीम है, तो इसको लोंग टरूम तक यूज नहीं ही कर सकते हो, सो कवर क तरूम के लिए ऑप इसका इस्तिमाल करें, और बहुत सारे लोग इसको फेर्एघरनेज क्रीम के रूप में भी इस्तिमाल करते क्योंकि एस्टिरोइड क्रीम है ज्यादा दिन तक आप इस्कीन पे इस्तिमाल करते हो एक ही जगर तो आपकी इस्कीन चील जाती है और आपकी इस्कीन में बाल भी आ सकते हैं तो इसलिए इसका इस्तिमाल आप फेरनेस के रूप में बिल्कुल से ना करें हाँ अगर आपको एसकी इलर्जी है दाथ खाज पुझली के समस्या है बेक्टरियल या फिर फंगल इंफेक्शन के समस्या है तो आप जानте किसका समय करना है तो जहां पर भी आपको इस तरह की समश्या होती है वहाँ पर सबसे पहले आप हलके बून बूने पानी से या फिर सेबलोन या डि तो डॉक्तर के सलाह के बात ही करें और short time तक ही इसका इस्तमाल करें आपको कि लोंग तर्म तक यूज करने से आपको इस्किन में और भी ज्यादा इचिंग के समझ्चा देखने को मिल सकती है और अगर आप पेस में इसका इस्तमार ज्यादा दिनों तक करते हो तो आपके पेस में बाल भी आ सकते हैं यानि कि छोटी-छोटे बाल जो है वो भी आने के स द मिल भंदिसकर जोर में और आपयादा ए खबने कि पाल दून कर देखने और भा इस करनोर क करने करते हैं तो रहादा कि घथलन कि आपको